नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ रेलवे में pointsman के पोस्ट के बारे में, जो रेलवे में ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट का एक पोस्ट होता है, सेफ्टी कैटेगरी का पोस्ट होता है और रेलवे के ऑपरेशंस यानी परिचालन से डील करता है। दोस्तों, pointsman का जो पोस्ट होता है उसमें जो ज्वाइनिंग होती है उसमें पहला पोस्ट का जो नाम होता है वो असिस्टेंट pointsman होता है। असिस्टेंट pointsman के बाद वो pointsman ए कैटेगरी का बनता है। उसके बाद भी आगे प्रमोशन के क्राइटेरियाज है जो मैं बताऊंगा इस वीडियोज़ में। तो असिस्टेंट pointsman बनने के बाद पहले उसकी पहले 39 डेज़ की ट्रेनिंग हुई होती थी, अब उसे डिक्रीज़ कर दिया गया है और ट्रेनिंग उनकी एटीसी में होती है। जैसे स्टेशन मास्टर्स और अदर इंजीनियर्स वगैरह की ZTC zonal training centre में होती है, उनकी एटीसी में होती है। उसमें ट्रेनिंग लेने के बाद इनकी एलआरडी होती है, यानी कुछ दिनों की स्टेशन पर ट्रेनिंग होती है और उसके बाद उन्हें पोस्टिंग दी जाती है। पोस्टिंग देने के बाद किसी भी स्टेशन पे इनका काम स्टेशन के हिसाब से अलग-अलग होता है। जैसे मान लीजिए एक छोटे से स्टेशन पे काम कर रहा है, रोड साइड स्टेशन है, सड़क के किनारे स्टेशन है, छोटा सा स्टेशन है, 5 या 10 गाड़ियाँ आती है। ऐसे स्टेशनों पे pointsman के लगभग अगर नॉर्मल वे में गाड़ियाँ चल रही कोई भी काम नहीं होता है। जस्ट गाड़ी जब गुजरती है, जो गाड़ी स्टेशन पे नहीं रुकती है तो उसके ऑफ साइड, ऑफ साइड का मतलब होता है इस साइड अगर स्टेशन बिल्डिंग है और तो गाड़ी के उस साइड जा कर के उन्हें एक्सचेंज दिखाना रहता है ग्रीन सिग्नल, और इस साइड से Station Master सिग्नल दिखाते हैं, जिसे ऑल राइट सिग्नल कहा जाता है। ये दिखाते हैं गाड़ी में सभी कुछ ठीक है, किसी तरह का प्रॉब्लम उस साइड से भी नहीं है, इस साइड से Station Master देखते हैं प्रॉब्लम नहीं, इसे कहा जाता है ऑल राइट सिग्नल जो वो दिखाते हैं। ये असिस्टेंट pointsman का ऐसे स्टेशनों पे काम है। इसके अलावा बाकी चीज़ों के मेंटेनेंस को ध्यान देना, चाहे वहाँ पे कई तरह के लॉक्स रखे रहते हैं, कई तरह के इंस्ट्रूमेंट्स रखे रहते हैं किसी भी स्टेशन को चलाने के लिए, उसके मेंटेनेंस को ध्यान देना जैसा कि Station Master बताते हैं। उसके बाद अगर उससे बड़े स्टेशन पे आप काम कर रहे हैं, मिड लेवल का स्टेशन है, ना बहुत बड़ा है ना बहुत छोटा है, तो उनकी थोड़े से काम की परिधि बढ़ जाती है, थोड़ा सा काम का लेवल बढ़ जाता है। ऑल राइट सिग्नल दिखाना है वहाँ भी, गाड़ियाँ रुकेंगी तो ऑब्जर्व करना है गाड़ियों को, लेकिन उसके साथ थोड़ा सा काम बढ़ जाता है। लेकिन जब बड़े स्टेशंस पे जाते हैं तो यही pointsman वहाँ पे बहुत काम हो जाता है। जैसे शंटिंग करवाना, यानी किसी भी इंजन को किसी की गाड़ी से डिटैच करना, किसी इंजन को उसमें अटैच करना, ये सारे काम pointsman ही करते हैं प्लानिंग के साथ मैनेज करके।
लेकिन यही pointsman जब डिवीज़न में पोस्टिंग होती है किसी रेलवे के ऑफिस में तो वो क्लरिकल वर्क करते हैं, यह भी ऑप्शन अवेलेबल रहता है। यानी स्टेशन के हिसाब से, डिवीज़न के हिसाब से pointsman के भी काम बदलते हैं, लेकिन अगर जो मुख्य काम है वो यही है, ऑल राइट एक्सचेंज सिग्नल दिखाना। और pointsman का नाम अगर हिंदी में देखिएगा तो कांटा वाला लिखा जाता है। किसी भी रेलवे ट्रैक पे points जो बने रहते हैं वो एक ट्रैक पे से दूसरे ट्रैक पे ट्रेन को ले जाने के लिए रहता है, उसे कांटा कहा जाता है हिंदी में, इंग्लिश में points कहा जाता है। उस पॉइंट से कोई भी ट्रेन एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पे जाती है और इसीलिए हो सकता है उस पॉइंट से pointsman नाम पड़ा है, जिसे कांटा वाला भी कहा जाता है। तो pointsman यह भी, क्योंकि पहले क्या होता था कि केबिन मैन होते थे pointsman, और वो किसी भी गाड़ी के लिए मैनुअली, मैनुअली points को ऑपरेट करते थे तो पॉइंट सेट होता था। अब हालांकि इलेक्ट्रिकली ऑपरेट होने लगा है तो कोई बात नहीं। हाँ, जब अनयूजुअल होता है, जब फेल्योर हो जाता है सिग्नल का और points का, तब जाकर उसे points को मैनुअली ऑपरेट करना होता है Station Master के ऑब्जर्वेशन में वो भी। तो अबव ऑल अगर देखा जाए छोटे स्टेशनों पे और मिड लेवल स्टेशनों पे pointsman बहुत आराम के साथ काम करता है। और अगर प्रमोशन की बात करें तो एक pointsman असिस्टेंट pointsman से pointsman और pointsman के बाद वो Station Master बन जाता है। अगर उसके अंदर थोड़ी भी प्रतिभा है तो वो pointsman Station Master या गार्ड जरूर बनता है। इसके अलावा डिवीज़न में कई तरह के जीडीसी के पोस्ट निकलते रहते हैं जो जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के होते हैं, जो कोई भी रेलवे निकालती है जीडीसी या LDC limited departmental competitive examination, ये सारे जो होते हैं उसमें सिर्फ डिपार्टमेंट के लोग एग्ज़ाम दे सकते हैं। बाहर अगर आप देखेंगे 100 सीट्स के लिए हज़ार और दस हज़ार से ऊपर लोग रहते हैं, लेकिन यहाँ डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होते हैं। अगर 100 सीट हो तो कई बार 150 कैंडिडेट भी नहीं रहते एग्ज़ाम देने के। वहाँ पर इनके कम्पीट करने की संभावनाएं बहुत बढ़ जाती है और कई pointsman, pointsman Station Master बनते हैं, Station Master से कंट्रोलर बने हैं, ऐसे मेरे जानकारी में उदाहरण हैं। तो अगर किसी भी ग्रुप डी जो पहले था उस कैटेगरी में अगर किसी भी पोस्ट को देखा जाए जिसके करियर की सबसे ज़्यादा संभावना है तो वो pointsman की है आगे बढ़ने की। और दूसरी चीज़, pointsman में काम करने से एक स्टैंडर्ड लेवल आता है। नॉर्मली वो एक ऑफिस में काम करता है, उसका एक स्टिपुलेटेड टाइम होता है काम का, उसे कभी भी बुलाया नहीं जाता, एक पर्टिकुलर आवर्स में काम करता है। कई जगह पे pointsman की ड्यूटी एट आवर्स की और कई जगह पे pointsman की ड्यूटी बारह घंटे की होती है। हाँ, उसे ओवर टाइम भी दिया जाता है, सैलरी भी। मैं आगे एक किसी pointsman के salary slip पे भी डिस्कशन करने वाला। तो ओवरऑल अगर ग्रुप डी कैटेगरी जो पहले थी अब ग्रुप सी ही हो गई है, में देखा जाए तो pointsman का जॉब बेहतरीन जॉब है करने के लिए।
आइए बात करते हैं अब pointsman के सैलरी के बारे में। मैंने यहाँ पे एक सात साल वर्क किए हुए किसी pointsman का salary slip किया है, जिसमें अगर इनकी ग्रॉस सैलरी देखी जाए तो thirty eight thousand nine thirty six है, Net salary twenty eight thousand eight sixty two rupees है, जिसमें डिडक्शन इसके दस हज़ार चौहत्तर यानी टेन थाउजेंड सेवेंटी फोर का है। इसमें कुछ इसके अपने डिडक्शन है, कुछ जो डिडक्शन परमानेंट होते हैं। जैसे बेसिक देखा जाए तेईस हज़ार एक सौ है, जो कि इनिशियल में अट्ठारह हज़ार रहेगा। इनका महंगाई भत्ता तीन हज़ार नौ सौ सत्ताईस रुपया यानी सत्रह परसेंट है। अट्ठारह हज़ार का सत्रह परसेंट जो आता है वो यहाँ पे रहेगा इनिशियल में। अगर एच आर ए देखा जाए तो अठारह सौ अड़तालीस है। ए और बी क्लास में ये दो गुना और तीन गुना हो जाएगा, ये सी क्लास का है। ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस डबल हो जाएगा, यहाँ पे एक हज़ार तिरपन है। इसके साथ अगर देखें तो ये ओवर टाइम मिला है एक्स्ट्रा ड्यूटी करने का, जो तीन हज़ार दो सौ बयालीस है, ये भी मिलता है अगर आप एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ करते हैं। अगर नाइट ड्यूटी का देखा जाए तो पाँच हज़ार सात सौ छियासठ है, यानी जितने भी नाइट ड्यूटी करेंगे उतने अलाउंसेस बढ़ के मिलते हैं। अब इनके डिडक्शन देखे जाए तो ये अगर railway employ insurance scheme permanent सभी का डिडक्शन होता है थर्टी रुपीज़। इसके बाद यूनियन, दो यूनियन के चार्जेस ये डिडक्ट कर रहा है पचास पचास रुपये यानी सौ रुपये, ये इनके पर्सनल है। एल आई सी का ये पेमेंट डिडक्ट कर रहा है, ये इसके पर्सनल है। लेकिन जो न्यू पेंशन स्कीम में टेन परसेंट का डिडक्शन है ये हर एक का होता है जो डिडक्शन किया जाता है। प्रोफेशनल टैक्स महाराष्ट्र जो लेती है ये है जो लिया ही जाएगा। इसके बाद
इसके कुछ डिडक्शंस अपने पर्सनल हैं, इसलिए उसे ना देखते हुए ये सैलरी देखा जाए। हाँ, अगर आप ए क्लास और बी क्लास सिटी में हैं तो एच आर ए आपका डबल और ट्रिपल हो जाएगा, यह फ़र्क आएगा आपके साथ, और उसमें ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस भी डबल हो जाएगा आपका, और इसके साथ साथ सैलरी में इंक्रीज़ हो जाएगा। जुलाई में डीए ऐड होने के बाद सैलरी में इंक्रीज़ ऑटोमेटिकली आएगा। तो इस प्रकार से देखा जाए तो pointsman का जॉब बेहतर है रेलवे में, करियर ग्राफ के हिसाब से, वर्किंग स्टाइल के हिसाब से। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।